Hello everyone, this is Ram Kohli from Stratech Academy. आज हम आपको जीवन परिचय कराएंगे एक अ, महान साहित्यकार जिसका नाम है प्रेमचंद, जिन्हें मुंशी प्रेमचंद भी कहा जाता है। आज हम आपको इसका जीवन परिचय कराएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे यहाँ से स्टार्टिंग से। प्रेमचंद का जन्म सन 1880 में बनारस के लमही गांव में हुआ था। इनका जो जन्म हुआ वो हुआ बनारस में। बनारस जो है भारत में ही है और 1880 यानी 1880 में हुआ। बनारस में एक जगह है, एक गांव है जिसका नाम है लमही, तो वहां पर इनका जन्म हुआ लमही गांव में, जो कि बनारस में है, 1880 में। तो ये आपको डेट और बनारस और ये जगह ये आपको याद भी रखना है, इंपॉर्टेंट है। उनका मूल नाम, अब हम तो उन्हें जानते हैं प्रेमचंद के नाम से या मुंशी प्रेमचंद के नाम से, पर उनका मूल नाम यानी कि जो असली नाम था वो था धनपत राय था। तो इस तरह से आपको ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी याद करना है। प्रेमचंद का बचपन, अब जो प्रेमचंद का बचपन था वो अभावों में बीता था, यानी अब उनके पास इतने बचपन में फैसिलिटीज ऐसे समझ ले कि नहीं थी जैसे आजकल के बच्चों के पास होती है। और शिक्षा जो उनकी एजुकेशन थी वो ज़्यादा नहीं हो पाई, पर वो ग्रेजुएट हो गए। उन्होंने ग्रेजुएशन की बीए, बीए तक ही हो पाई, यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स में उन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट की। इसके बाद वो आगे नहीं पढ़ पाए, बीए तक ही उन्होंने किया। उन्होंने शिक्षा विभाग में नौकरी की। अब बीए करने के बाद उन्होंने एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी जॉब की, परंतु गांधी जी जो थे उस समय असहयोग आंदोलन में उन्होंने वो शुरू किया था और अब असहयोग आंदोलन में सक्रिय भाग लेने के लिए अब वो भाग लेना चाहते थे इस आंदोलन में, और इसमें भाग लेने के लिए, असहयोग आंदोलन में भाग लेने के लिए जो गांधी जी द्वारा चलाया जाता था, तो उन्होंने अपनी जो सरकारी नौकरी थी, जो कि शिक्षा विभाग में जब उनको नौकरी मिली तो वो नौकरी यानी जो उनकी सरकारी नौकरी थी से त्याग पत्र दे दिया, यानी उस नौकरी को उन्होंने रिजाइन कर दिया। उसके पीछे कारण यही था कि असहयोग आंदोलन में सक्रिय भाग लेने के लिए। और उसके बाद उन्होंने लेखन कार्य के प्रति पूरी तरह समर्पित हो गए। और जब उन्होंने त्याग पत्र दे दिया, रिजाइन कर दिया अपनी जॉब से, तो उन्होंने लिखना शुरू किया और लिखने के साथ ही उन्होंने अपना पूरा डेडिकेशन जो था वो लेखन में ही लगाया, यानी लिखने में ही लगाया। पूरी डेडिकेशन के साथ वो अब लेखन कार्य में जुट गए। और इसके बाद एक दुखद घटना हुई सन 1936 में, यानी 1936 में इस महान कथाकार मुंशी प्रेमचंद, जिनका नाम धनपत राय था मूल नाम, उनका देहांत हो गया। और अब देहांत कि यहाँ तक अब हमने पढ़ लिया है, देहांत हो गया। अब इनकी कहानियों के बारे में पढ़ेंगे जो उन्होंने लिखी, उपन्यास, गद्य, पद, निबंध सबके बारे में। तो इस तरह से आपको लिखना है पेपर में। प्रेमचंद की कहानियाँ मानसरोवर के आठ भागों में संकलित हैं। मानसरोवर एक है जिसके आठ भाग हैं और इन्हीं आठ भागों में इनकी जो कहानियाँ हैं जो कि उन्होंने लिखी तो वो उसमें इंक्लूडेड की गई हैं, जिसके कुछ एक हैं इस तरह से सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान, ये सब उन्होंने उपन, ये सभी उपन्यास हैं और ये सभी उपन्यास जो हैं इसके अलावा और भी तो उनके उपन्यासों में से ये सब उनके लिए उनके प्रमुख उपन्यासों में से एक हैं। और इसके अलावा उन्होंने हंस, जागरण, माधुरी जो हैं ये सब पत्रिकाएं हैं, इनका भी उन्होंने आदि इसके अलावा भी हैं। तो ये जो हैं हंस, जागरण, माधुरी जो है ये पत्रिकाएं हैं, इनका भी उन्होंने संपादन भी किया। तो ये सब उन्होंने उपन्यास लिखे और कुछ पत्रिकाओं का उन्होंने संपादन भी किया। तो इस तरह से आप यहाँ से लिखकर यहाँ तक अब इस तरह से लिखेंगे उनकी कहानियों के बारे में, उनके पत्रिकाओं के बारे में जिनका उन्होंने संपादन किया। और अब कथा साहित्य के अतिरिक्त प्रेमचंद ने, अब कथा साहित्य तो वो लिखते ही थे, पर इसके अलावा उन्होंने और भी लेखन का कार्य किया जिसमें उन्होंने निबंध और अन्य प्रकार की गद्य लेखन भी बहुत प्रचुर मात्रा में लिखे, लेखन भी काफ़ी प्रचुर मात्रा में लिखे, यानी कि उन्होंने निबंध और गद्य लेखन भी खूब किया, बहुत सारे उनके आपको मिल जाएंगे। और प्रेमचंद साहित्य को सामाजिक परिवर्तन का साक्षात माध्यम मानते थे। उनका ये सोचना था कि जो साहित्य वो समाज में जो कुरीतियाँ हैं, जैसे कि आ, किसानों की दुर्दशा, समाज में स्त्रियों की दुर्दशा, मजदूरों की दयनीय स्थिति, दलितों का शोषण, तो ये सब आ, जो है वो शायद साहित्य ही एक ऐसा माध्यम है, सशक्त माध्यम है जो इन कुरीतियों को दूर कर सकता है। और उन्होंने जिस गांव और शहर के परिवेश को देखा, जब उनका बचपन गांव में बीता, क्योंकि वो एक लम्हे बनारस के लम्हे गांव में पैदा हुए और उनको बचपन में काफ़ी अभाव था, उनके पास इतनी फैसिलिटीज़ नहीं थी, और शहर भी देखे तो उन्होंने जो गांव और शहर का परिवेश देखा, इन्वायरमेंट देखा और उसको जिया भी, तो उसकी अभिव्यक्ति उनके कथा साहित्य में आपको मिल जाएगी। तो जब आप उनके कुछ कथा साहित्य पढ़ेंगे, उपन्यास पढ़ेंगे, तो आपको आ, ये सब आपको दिखेगा गांव और शहर के परिवेश का। और किसानों और मजदूरों की दयनीय स्थिति, अब गांव में क्या होता है, किसान आत्महत्या कर रहे हैं, मजदूरों को उनका दिहाड़ी पूरी नहीं मिल रही है, उनकी स्थिति बहुत दयनीय, अपना जीवन यापन करने के लिए उन्हें बहुत संघर्ष करना पड़ता है। दलितों का शोषण किया जाता है, समाज में स्त्रियों की दुर्दशा है और स्वाधीनता आंदोलन आदि, ये सभी जो आ, समाज की कुरीतियां हैं अब इन्हीं को उन्होंने अपनी रचनाओं का मूल आ, उनके रचनाओं में आपको वो मूल विषय मिलेंगे, यानी उन्हीं को, इन्हीं कृतियों को उन्होंने अपने साहित्य से दूर करने की कोशिश की, क्योंकि वो ये सोचते थे, मानते थे कि साहित्य ही को, साहित्य को सामाजिक परिवर्तन का साक्षात माध्यम वो मानते थे। तो इसलिए उन्होंने अपनी रचनाओं में यही मूल विषय हैं उनके, यानी इसी को बेस माना और अपनी रचनाएँ की। और प्रेमचंद के कथा साहित्य का संसार बहुत व्यापक है। आपको बहुत ही बड़ा उन्होंने कथा साहित्य लिखा, जिसमें कई तरह के उपन्यास, निबंध, गद्य, और उसमें मनुष्य ही नहीं, अगर आप देखेंगे कि उन्होंने मनुष्य ही नहीं बल्कि जैसे पशु पक्षी, जैसे कि आपने उनका पढ़, आप पाठ में पढ़ा दो बैलों की कथा, जिसमें दो हीरा और मोती के दैन्य स्थिति को दिखाया गया, किस तरह उनको पीटा जाता था, कांजी हाउस में बंद किया। तो ये सब भी उन्होंने अपनी रचनाओं में लिखा पशु पक्षियों के साथ, और उनके साथ भी आप देखेंगे उनकी रचनाओं में अद्भुत आत्या मिली, यानी उनसे भी उनका बहुत लगाव था। इंसानों से तो था ही, मनुष्य से तो था ही, साथ ही पशु पक्षियों के साथ भी। और बड़ी से बड़ी बात को, अब उनकी भाषा की बात करें तो जब आ, कोई वो बात बताना चाहते थे समाज को, वो बहुत ही सरल तरीके से समझा देते थे, यानी बड़ी सी बड़ी बात को सरल भाषा में सीधे और संक्षेप में, सीधे और शॉर्टकट में कहना प्रेमचंद के लेखन की ये लेखन की प्रमुख विशेषता रही। तो इनकी ये विशेषता थी कि वो बड़ी से बड़ी बात को सरल भाषा में, यानी बहुत ही आसान लोग प्रचलित भाषा में और शॉर्ट में, संक्षेप में वो कह जाते थे, और यही उनकी विशेषता थी उनकी लेखन की। उनकी भाषा सरल, सजीव, बहुत ही सरल थी, सबको समझ आती थी, सजीव थी और मुहावरेदार है। और इसके बाद तथा उन्होंने लोक प्रचलित शब्दों का प्रयोग कुशलतापूर्वक किया है। और जब उनके लेखन को आप पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि उन्होंने ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जो लोक प्रचलित हैं, यानी सबको आसानी से समझ आते हैं, रोज बोल चाल की भाषा, और इसका प्रयोग उन्होंने बहुत ही कुशलतापूर्वक किया है। तो इस तरह से आप इनका जीवन परिचय लिख सकते हैं। और ऐसे आप सभी लेखक जो हैं पाठ के आपके सभी जिन्होंने लिखे हैं आपके पाठ इस आपकी बुक में, उन सभी के लिख परिचय करना चाहते हैं, प्रश्न उत्तर करना चाहते हैं, शब्दार्थ करना चाहते हैं, तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप कर सकते हैं ओपन करके लिंक को। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और आप चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, और कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में लिखें, और अपने डियर वंस को भी ज़रूर शेयर करें। Bye and have a good day.